है ना। दूसरा जो ब्रेक का काम करता है वो है प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स। यंग एज के अंदर 24 साल तक जो है ब्रेक वाला हिस्सा कम काम करता है, कम डेवलप्ड रहता है, है ना। उस समय सिर्फ एक्सेलरेटर वाला हिस्सा ज़्यादा काम करता है। एडिक्शन एक प्रकार का पीडियाट्रिक बीमारी है। अगर आप एडिक्टेड लोगों की हिस्ट्री लेते हो तो पहली बार उन्होंने कब नशा शुरू किया, ज़्यादातर लोगों के अंदर 10 साल, <coughs> 12 साल, 14 साल के अंदर वो फर्स्ट एक्सपीरियंस उनका होता है। टोबैको जो है वो काफ़ी पावरफुल एडिक्टिंग सब्सटेंस है। यह है हीरोइन से सौ गुना और अ, अ, जो कोकेन होता है उससे हज़ार गुना ज़्यादा एडिक्शन लाइबिलिटी प्रोड्यूस करने वाला सब्सटेंस है टोबैको, है ना। टोबैको में स्मोकलेस टोबैको और स्मोकिंग वाला टोबैको दोनों ही इंक्लूडेड हैं। जब व्यक्ति पहली <coughs> पहली बार किसी भी कारण से, है ना, दोस्त के ऑफर करने से या एक्सपेरिमेंट करने की वजह से या अपने रोल मॉडल जैसे दादा के लिए, जैसे गाँव के अंदर सुल्फी जला के ला रहा है या तंबाकू का हुक्का जला के ला रहा है, तो उसने दो फूंक पी ली उसने। तो इनिशियली जब भी कोई तंबाकू का सेवन करता है तो उसको एक रिलैक्स्ड और प्लेजरेबल फीलिंग होती है और उसको एनर्जाइज्ड फील करता है, है ना। तो जिस काम को करने से उसको आनंद और अच्छा महसूस करता है उसको वो बार-बार करने दोहराता है। इनफैक्ट क्या है कि जो पहला कदम है नशे की ओर वो ही आखिरी कदम हो जाता है। तो प्रिवेंशन अपने को पहले करना है। लगातार नशा करने से अपने ब्रेन में कुछ परमानेंट स्ट्रक्चरल चेंजेज हो जाते हैं। जैसे ही व्यक्ति ने नशा किया, न्यूक्लियस एक्यूम्बेंस में एक तरह से डोपामीन का सर्ज होता है और उसको एक बहुत बड़े आनंद की अनुभूति होती है और रिलैक्सेशन फील होता है, है ना। उस अनुभूति का आ, उसके हिप्पोकैम्पस के अंदर स्टोरेज हो जाता है वो प्लेजरेबल मेमोरीज के रूप में। तो वो उसको बार-बार उस आ, की तरफ ले जाने के लिए उसको आ, प्रवृत्त करता है कि वो दोबारा दोबारा नशा करे, है ना। कुछ समय बाद में उस व्यक्ति के अंदर उसकी केमिकल डिपेंडेंस हो जाती है और निकोटीन नहीं मिलने पे उसका ब्रेन डिमांड करने लग जाता है, उसको क्रेविंग होने लग जाती है, उसकी परफॉर्मेंस डिक्लाइन हो जाती है, उसको चिड़चिड़ाहट हो जाती है, विड्रॉवल सिम्टम्स हो जाते हैं, है ना। और वो चाह करके भी वो अपने आप को तंबाकू के फ्यूचर उपयोग के बावजूद रोक नहीं पाता है ना। जैसे सरकार ने लिखवा दिया कि भाई गुटके पे कि इससे कैंसर से मौत हो सकती है, है ना, उसको पता है, पर उसका जो एडिक्शन है उसको अपने आप को तंबाकू के इस्तेमाल से या गुटखे के इस्तेमाल से रोक नहीं पाता है वो, है ना। इसमें दो मैसेज हैं। पहला मैसेज तो है जो नशा करता है, दूसरा मैसेज है उसके घर वालों के लिए, है ना। ज़्यादातर घर वाले नशा करने वाले लोगों के प्रति तिरस्कार का भाव रखते हैं। वो कहते हैं कि यार ये नालायक बच्चा है या बेकार व्यक्ति है, इसको कितना ही समझा दो ये समझता नहीं है, है ना। जबकि इनफैक्ट क्या है कि एडिक्शन एक डायबिटीज और ब्लड प्रेशर की तरह से बीमारी है। पहले एडिक्टेड पर्सन को अपन खराब चरित्र का व्यक्ति मानते थे, परंतु आजकल एडिक्शन वाले व्यक्ति को भी जैसे डायबिटीज़ वाले व्यक्ति के प्रति हार्ट के रोगी को थोड़ा सा सहानुभूति से देखते हैं, वैसे ही उनको भी सहानुभूति से देखना है और उनको ट्रीटमेंट ऑफर करना है। दूसरा जो मैसेज है नशा करने वाले व्यक्ति के लिए कि जो कोई भी नशा हो वो नशा एक बीमारी है और उसका प्रॉपर इलाज किया जाए तो वो छूट सकता है।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, किस प्रकार बाल्यकाल से शुरू होती है व्यसन। और इसमें एक रोचक तथ्य ये भी है कि ना सिर्फ हम अपनी पीढ़ी खराब करते हैं, बल्कि हम आने वाली पीढ़ी भी खराब कर देते हैं, क्योंकि जो जेनेटिक चेंजेस होते हैं नशा करने वाले लोगों में, ये देखा गया है कि उनके होने वाले जो ऑफस्प्रिंग्स हैं वो जल्दी नशे के प्रति अग्रसर होते हैं और उनका नशे से दूर रहना भी मुश्किल होता है। तो save yourself, save your children as well. बात उठी अभी बीच में कैंसर की, बहुत सारे कैंसर के कण देखे जाते हैं, तो सिंघल साहब आप बताएँ कैंसर किस प्रकार से जुड़ा हुआ है और क्या-क्या इसके कारक हैं जो पहले से पहचाने जा सकते हैं और किस प्रकार इसकी रोकथाम करें।
देखिए, हमारा भारतवर्ष जो है बहुत ही गौरवशाली देश है और इसके बहुत ही गौरवान्वित महसूस किए जाने वाले हम लोग नागरिक हैं। पर आपको पता है कि भारतवर्ष विश्व की सिर, मुख और गले के जो कैंसर है, हेड नेक कैंसर की कैपिटल है, राजधानी है। हमारा गौरव वहीं पर चकनाचूर हो जाता है। आप अगर आंकड़ों को देखें तो हमारे देश में सबसे कॉमन जो कैंसर है वो है हेड एंड नेक कैंसर, और जिसका मुख्य कारण है तंबाकू। इससे होने वाली मौतें अगर आप प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से देखें सबको जोड़ के, तकरीबन साढ़े तेरह लाख लोग तंबाकू के कारण हमारे देश में हर साल मर जाते हैं, मौत का ग्रास बनते हैं। साढ़े तेरह लाख का मतलब है रोज के 10 यात्री एरोप्लेन जो होते हैं उनका, उनसे ज़्यादा क्रैश होना, साल की 10 सुनामी से ज़्यादा होना, उससे ज़्यादा मौतें एक अकेला तंबाकू कर रहा है। और तंबाकू ऐसा सब्सटेंस है जिसका कोई उपयोग अगर कोई बता दे, मैं उस दिन से अपना चिकित्सकीय व्यवसाय छोड़ दूँगा। मानव मात्र के लिए तंबाकू का न तो औषधीय कोई गुण है, न खाद्य पदार्थ के रूप में कोई शरीर के लिए गुण है, ना उसके अंदर कोई भी किसी तरह का कारक है जो हमारी वृद्धि में काम आता है। ये तो बात हुई तंबाकू की। तो तंबाकू के कारण जो सिर, मुख और गला के कैंसर है वो सबसे कॉमन कैंसर है इंडिया में, जबकि अगर विश्व के परिप्रेक्ष्य में देखें तो लंग कैंसर्स और ब्रेस्ट कैंसर्स ज़्यादा कॉमन है अगर आप तुलना करें सिर, मुख, गला के कैंसर। बट हम ये बहुत ही <clears throat> शोचनीय बात है कि भारतवर्ष में सबसे कॉमन कैंसर ऐसी चीज़ से हो रहा है जिसको हम रोक सकते हैं। तंबाकू के कारण शरीर का ऐसा कोई अंग नहीं है जो अछूता रहता हो। तंबाकू से कैपे पाए सिर से लेके पैर तक के हर अंग अफेक्ट होते हैं। कैसे? तंबाकू से कैंसर हम देख रहे हैं, सिर मुख गला के कैंसर सबसे कॉमन है, फेफड़ों का कैंसर, आहार नाल का कैंसर, तंबाकू से होने वाले पक्षाघात, मस्तिष्क पक्षाघात या ब्रेन हेमरेज, टीआईए जो इसमें इस्केमिक अटैक्स आते हैं, हार्ट अटैक्स आते हैं, दमा होना, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होना, फेफड़ों की क्षमता कम होना, तंबाकू के कारण स्पेशली स्मोकिंग, बीड़ी और सिगरेट की स्मोकिंग के कारण पेरिफेरल वेस्कुलर डिजीज होती हैं, जिसमें आपकी खून की नलियां सिकुड़ जाती हैं, सिकुड़ती हैं धीरे धीरे आपके अंग में गैंग्रीन या सड़ना शुरू होता है। ऐसे लोग, आप देखें राजगोविंद सर सामने बैठे हैं, इनका कैंसर में बहुत बड़ा अनुभव है और ये देखते होंगे सर्जन सारे की पीवीडीज जो होती हैं उसमें उंगली काटनी पड़ जाती है, हाथ काटना पड़ जाता है। पेरिफेरल वेस्कुलर डिजीज, स्मरण शक्ति का कमजोर होना, युवाओं में बधिरता का आना, युवाओं में जो है नपुंसकता का आना, आप देख रहे हैं ये सब तंबाकू से हो रहा है। तो ऐसा कोई अंग नहीं है जो अछूता रह रहा हो। तो हम विश्व की जो धरोहर है हमारे भारतवर्ष, उसी के साथ एक बहुत बड़ा धब्बा तंबाकू के रूप में लग रहा है। रही बात इसके कारणों को जानने की, तो मुख्य कॉमन, मुख्य कारण तो तंबाकू ही है, किसी भी फॉर्म में लिया जाए, जहर जहर है। बचाव जो हम कर सकते हैं वो यही है कि हम प्रयत्न करें कि इसका सेवन नहीं किया जाए, चाहे वो मनोवैज्ञानिक रूप से आप देखें, बचपन से ही हम कई तरह के मूल्य हमारे बच्चों में डालते हैं, कई तरह की नैतिकता के पाठ उन्हें पढ़ाते हैं, हम कल्चर में डालते हैं, हमारी संस्कृति में डालते हैं। तो इस इतनी अच्छी भारतवर्ष की संस्कृति में ये चीज़ें कब से घर कर गई? तो मुझे लगता है कि पुनर् हमें पुनर्चिंतन की, आत्ममंथन की ज़रूरत है कि हम ऐसी गंदी चीज़ों का सेवन जो पूर्णतया ही शरीर के लिए नश्वर हैं, उनका सेवन ना करें।
बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आपने बताई सर।
हम प्रेरित करें हमारे युवा वर्ग को, हमारे बच्चों को कि इनका सेवन ना करें। सेवन छुड़ाने के बहुत तरीके हैं। सबसे अच्छा तरीका है बातचीत। इससे पहले का जो सेशन हुआ अगर आप देखें तो उसमें बात हो रही थी कि मोबाइल का यूज़ इतना बढ़ गया है कि आपस में बातचीत कम हो गई है। आप बच्चों के साथ बैठे बात करें, आप आपस में बात करें कि ये गलत चीज़ है, आप छुड़ा सकते हैं। तो सबसे बड़ा अगर सपोर्ट छुड़वाने में कोई दे सकता है वो परिवार, सबसे बड़ा सपोर्ट।
जी सर, मैनेजमेंट पे, मैनेजमेंट पे अपन आएंगे सर अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट सेशन में।
यस, तो वो लक्षण जो आप बता रहे हैं, जैसे लक्षण, तो लक्षण में मैं कहूँगा सिरमुख गला में, तो जैसे गले में कोई भी प्रकार की गांठ का होना, मुंह में किसी तरह का आपको कलर में चेंज नज़र आ रहा है, मुंह में कोई छाला है, मुंह से ब्लड का आना, दर्द का होना, कान में दर्द का होना, क्योंकि रेफर्ड पेन मुख और गले से जाता है, आवाज़ में बदलाव का होना, किसी तरह का एबनॉर्मल कोई भी अगर एबनॉर्मलिटी नज़र आती है, इसी तरह से मुंह का खुलने में कमी होना, अगर आपकी एटलीस्ट तीन फिंगर आप मुंह में पास कर पा रहे हैं लाइक this, आप ठीक है। इससे कम अगर आपका मुंह खुल रहा है तो आपको चिकित्सकीय सलाह की ज़रूरत है, कृपया जाके दिखाएं। तो ये प्रारंभिक लक्षण हैं जो हमें देखने चाहिए।
जी। एक विभा जो इसमें नहीं आई वो है दंत चिकित्सा, क्योंकि कॉस्मेटिकली भी हम देखते हैं हर व्यक्ति चाहता है कि मैं सुंदर दिखूं, और जहां उसकी मुस्कान बिखेरता है वो पीले गले दांत देख करके अचानक से एक मन में एक दुर्भाव सा उत्पन्न हो जाता है। तो गुप्ता साहब, आपके पास काफ़ी लोग आते होंगे इससे जुड़े हुए, तो आप बत-, क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो हमारे पास जो यंग पेशेंट्स आते हैं, जो गुटखा खाने वाले, तो स्टेनिंग लेकर के आते हैं, साहब मेरे दांत पीले हो गए। कुछ लोग जब शुरू शुरू में आते हैं, कुछ ये कंप्लेंट लेकर आते हैं, बर्निंग सेंसेशन हो गया, मेरे मुंह में जलन होती है, मिर्ची नहीं खाई जाती। कुछ लोग जो भी बता रहे थे सिंघल साहब कि माउथ ओपनिंग नहीं हो रही, मुंह बहुत कम खुल रहा है, तो स्टेनिंग वगैरह ठीक है। शुरू शुरू में जो स्टेन्स होते हैं वो तो ब्रश से हटा लिए जाते हैं, बाद में कुछ मशीनरी की ज़रूरत पड़ती है उन स्टेन्स को हटाने के लिए, आपको डेंटल, अ, या कॉस्मेटिक हेल्प लेनी पड़ती है। बट बेसिकली इसमें जो सबसे बड़ा रीज़न है कि हमारा जो, अ, माउथ है वो केवल एक खाना खाने के लिए या समथिंग हमें बाइट जो प्रॉपर नेचर है उसके लिए बनाया गया है। गुटखा जो लोग चबाते हैं वो कंटिन्यूस मुंह को यूज करते हैं, और ये बहुत कम लोग जानते होंगे कि, आ, चौबीस घंटे में हमारे जो दांत आपस में कांटेक्ट में आते हैं वो सिर्फ नौ मिनट के लिए आते हैं। हम बाइट करते हैं तब आते हैं, या हम शैलो करते हैं तब आते हैं। अदरवाइज हमारा जो मैंडिबल है वो एक फ्रीवे स्पेस में रहता है, आपस में कांटेक्ट में नहीं रहता। तो हमारा इनेमल इसी तरीके से तैयार हुआ हुआ है कि हम उसको नौ मिनट के लिए यूज़ करें।
अब अब क्या होता है कि गुटखा खाने वाले लगातार लगातार उन दांतों को ग्राइंडिंग में रहते हैं, चबाते रहते हैं। तो चबाने से वो नौ मिनट का जो टाइम पीरियड है वो बढ़ के लगभग तीन घंटे तक आ जाता है, थ्री आवर्स। जो इतना बड़ा फोर्स है कंटिन्यूस दांतों पे लगने वाला, तो दांतों को डैमेज, टीथ को डैमेज करना शुरू करता है, इनेमल वियर होना शुरू होता है। और कुछ प्रॉब्लम्स तो रिवर्सिबल होती है जो हम लोग मैनेज कर लेते हैं कि इनिशियली जो प्रॉब्लम्स आती है वो आती है सेंसिटिविटी की, दांतों में ठंडा गर्म लग रहा है, ये कॉमन प्रॉब्लम आती है जब शुरू में वियर होते हैं। लेकिन अगर आप दांत पर एक्स्ट्रा फोर्स लगाओगे तो इनेमल इतना ज़्यादा घिस जाएगा कि नीचे वो फोर्स ट्रांसफ़र होकर के जिस बोन के अंदर दांत रहते हैं मैंडिबल में, उसके लिगामेंट्स वीक हो जाते हैं, क्योंकि नौ मिनट का फोर्स आपका दो और तीन घंटे तक आ गया, तो जल्दी ही दांत में मोबिलिटी आना शुरू हो जाती है और वो दांत फॉल आउट हो जाते हैं। यानी कि आपके अगर सत्तर अस्सी साल तक दांत चलने वाले होंगे, अगर आप गुटखा कंटिन्यूस खा रहे हो तो आपका इतना एट्रीजन हो जाएगा कि आपको करीबन आप यंग एज में आते आते अपने दांत खो बैठोगे, और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बाद अब जो नई टेक्नोलॉजीज, इम्प्लांट टेक्नोलॉजी आ रही है, वो भी उसमें यूज़ नहीं होती, क्योंकि टोबैको खाने वालों की हीलिंग प्रोसेस भी कम होता है, तो इम्प्लांट लगाने में भी हमें बड़ी दिक्कत आती है, रिप्लेसमेंट में भी बड़ी दिक्कत आती है।
तो
दूसरा कॉस्मेटिकली मैंडिबल डेविएशन, क्योंकि आप टीएमजे को कितना यूज कर रहे हो, टेम्पोरो ये जॉइंट होता है, जैसे अपने नी जॉइंट होता है उसी तरह एक टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट होता है जो हमें खाने के काम देता है। अब अगर उस जॉइंट को आप कंटिन्यूस इतना यूज कर रहे हो जो केवल आपको थोड़ा सा यूज करने के लिए और लगातार उसको खा रहे हो, तो टीएमजे प्रॉब्लम्स, टीएमजे डिसऑर्डर शुरू हो जाते हैं। तो डेविएटेड मैंडिबल, कॉस्मेटिकली बाइट का कॉलेप्स होना। ओल्ड एज इफेक्ट में क्या है, जैसे जैसे दांत घिसते जाएंगे आपका मुंह पिचक जाएगा, बाइट कॉलेप्स हो जाएगी, लिप्स इवर्टेड हो जाएंगे, तो आपको एक ओल्ड एज लुकिंग अपीयरेंस आना शुरू हो जाएगी उस चीज़ में, एट्रीजन में।
तो हमने इस प्रकार से देखा कि कितने प्रकार से ये व्यसन हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं, हमारी दिखने के से लेकर के हमारे कार्य करने तक, हमारे सोचने समझने की क्षमता से लेकर के और हमारी आगे की, चाहे वो हमारी सेक्सुअल लाइफ हो, चाहे हमारी पर्सनैलिटी हो, चाहे वो हमारे मन के अंदर आने वाले अवसाद हों, चाहे वो अन्य प्रकार के दुष्प्रभाव हों, चाहे वो कैंसर हो, हर चीज़ के ऊपर असर कर रही हैं।
दूसरा।
जहर है, मज़ा है, पर बन रही सज़ा है। तो किस तरह से ये हमारे को प्रभावित कर रही है, इसके बारे में कुछ मेरे हिसाब से यहाँ जो ऑडियंस में बैठे हैं उन लोगों के मन में भी कई प्रश्न हैं, तो उनमें से अगर कोई व्यक्ति अपने प्रश्न पूछना चाहे तो आपका स्वागत है। हाँ, आप
इस चीज़ के लिए काम क्यों नहीं करती कि इसके प्रोडक्शन को ही रोका जाए? रूट कि जहाँ से क्या है कि प्रोडक्शन ही नहीं होगा, मार्केट में आएगा ही नहीं तो खाएगा कौन?
एग्जैक्ट।
जब खाएगा ही नहीं तो बीमारी नहीं होगी। तो उस चीज़ के लिए क्या इनिशिएटिव ले रही है?
देखिए, जो आपका प्रश्न है वो काफ़ी वाजिब है, परंतु जो इस फील्ड में वर्क किया गया है उसका ये देखा गया है कि एक तो होता है डिमांड कम करना, यानी कि जो लोग नशा कर रहे हैं उसकी नशे की आदत को छुड़ा करके और जो डिमांड को कम कर दें, और दूसरा है सप्लाई को कम करना। सप्लाई को कम करने का एक तो वो उपलब्ध ही नहीं करवाया जाए, दूसरा है कि उसकी प्राइस बढ़ा दी जाए। तो प्राइस बढ़ा रहे हैं पर उपलब्ध नहीं करवाने से कई, जैसे गुजरात एक स्टेट है जहाँ पर एब्सोल्यूट बैन है अल्कोहल, पर वो इलीगल तरीके से अवेलेबल है। तो ये देखा गया है कि अगर एक डॉलर का खर्चा करते हैं डिमांड को कम करने में तो उससे 80 पैसे फ़ायदा होता है, और अगर उसकी सप्लाई को कम करने के लिए एक डॉलर खर्च किया जाता है तो उसका 10 पैसे फ़ायदा होता है। ये एक प्रूवन स्टडीड फैक्ट है, यूएस के अंदर जो स्टडी हुई थी उसका। तो आपका सुझाव अच्छा है, पर लेकिन जब उसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो उसका रिजल्ट उतना इफेक्टिवली नहीं मिल पाता है।
वैसे मैं आपके <clears throat> आपको बता दूँ कि इस चीज़ के लिए हम लोगों ने, हम अराउंड 200-300 डॉक्टर्स इस पर काम कर रहे हैं पूरे इंडिया में। हमारा एक नेटवर्क है, voice of tobacco victims network, doctor Pankaj Chaturvedi cancer surgeon है टाटा में, उनके नेतृत्व में हमने चार केस सुप्रीम कोर्ट में दायर किए हुए हैं। साथ में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल हमारी तरफ से केस लड़ रहे हैं। हमने यही पूछा है कि इसका फ़ायदा बताइए कि क्या फ़ायदा है। दूसरी चीज़ जो बात की जाती है राजस्व प्राप्ति की, तो अगर आप राजस्व की राजस्थान की बात करें तो तंबाकू से 2011 का जो आंकड़ा था उससे चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए राजस्थान सरकार कमाती है। लेकिन अगर उसके ऊपर किए जाने वाले जो बीमारियों पर खर्चा है, पुनर्वास पर खर्चा है, सफाई पर खर्चा है, थूक रहे हैं लोग, गलती गंदगी कर रहे हैं, 1150 करोड़ खर्चा होता है। तो सरकार भी इसमें बहुत सेंसिटिव है। सरकार ने हमेशा से टैक्सेस को बढ़ाया है। अब तो चूंकि जीएसटी हो गया है, एक सेम टैक्स वैट लग गया है सब जगह, लेकिन आप देखेंगे कि आने वाले समय में इसको बंद करा के मानेंगे, क्योंकि चार केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं और अब इस बार सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टली तंबाकू कंपनियों से यही पूछा है, आप मुझे फ़ायदा बता दीजिए इसका क्या है, वरना इसको बंद कीजिए। प्रॉब्लम आती है ह्यूमन राइट्स।
जो किसान इसको पैदा कर रहे हैं, मानवाधिकार आयोग बीच में आते हैं, क्योंकि ये वाजिब बात है कि वो कैसे अपना भरण पोषण करेंगे। तो उनके लिए ऑल्टरनेट फसलें हम सोच रहे हैं, उसके लिए सुझाव दिए गए हैं, कृषि विभाग काम कर रहा है, साइंटिस्ट काम कर रहे हैं, बहुत कुछ काम चल रहा है। तो आप चिंता ना करें, आगामी वर्षों में हम इसको बंद करा के मानेंगे, इसकी खेती से लेके इसके कंजम्पशन।
तो आपने बहुत महत्वपूर्ण तरीके से बताया कि गंदा है पर धंधा है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपस में जुड़ी हुई हैं, जुड़ा हुआ है राजस्व, जुड़ा हुआ है कई लोगों के इंटरेस्ट जुड़े हुए हैं इसमें कई स्टेक होल्डर्स। पर सही बात यह है कि कहीं ना कहीं एक आम आदमी का जीवन प्रभावित हो रहा है, नुकसान में जा रहा है। और जो क्वालिटी ऑफ लाइफ जिसकी हम बात करते हैं कि हर व्यक्ति के जीवन का जो है वो है कि मैं अच्छी तरह से जीऊँ, उसको कहीं ना कहीं ये प्रभावित कर रहा है। और शॉर्टनिंग ऑफ लाइफ यानी कि जो लाइफ स्पैन है वो कम होता जा रहा है इससे। इसके साथ ही कई प्रकार के मनोविकार इससे जुड़े हुए हैं। हम अगर देखते हैं व्यसनों की बात जब हम करते हैं तो सिर्फ तंबाकू की जैसे अभी बात हुई, उसके बाद बात आती है नशे की। तो नशा जो है, शराब की बात जब हम करते हैं, एक और बहुत बड़ा राजस्व का साधन है, पर कहीं उसका एक्सेप्टेंस अगर हम देखें तो जो यूथ पॉपुलेशन है उसमें जिस हिसाब से वो पिकअप हुआ है उसके बारे में भी चर्चा करना बहुत महत्वपूर्ण है यहाँ पर। तो तामी साहब, मैं आपके पास में फिर से वापस आऊँगा लौट करके ये पूछने के लिए कि जो मनोवैज्ञानिक कारण तंबाकू के लिए हैं, क्या वही सेम प्लेजर प्रिंसिपल्स अल्कोहल पर भी हैं?
देखिए, कमोबेश सारे नशों का जो आधार है, चाहे वो शराब का हो चाहे हीरोइन का हो, सारे नशों का जो आधार है वो है प्लेजर, है ना। वो आनंद की तलाश कर रहे हैं, पर वो गलत जगह आनंद की तलाश कर रहे हैं। जैसे एक टर्म होती है पॉजिटिव एडिक्शन, है ना। जो लोगों का नशा छुड़ाते हैं उनके जीवन में एक वैक्यूम आ जाता है, खालीपन आ जाता है। तो उनको हम सजेस्ट करते हैं कि भी आप पॉजिटिव एडिक्शंस को अपनाओ। जैसे कि किसी को सोशलाइजेशन का है, किसी को बुक पढ़ने का है, किसी को एक्सरसाइज का है, किसी को परोपकार करने का, समाज सेवा करने का। अगर उसमें ये लगन पैदा हो जाती है तो उसको सेम प्लेजर मिलता है बिना उसके नुकसान के। तो एडिक्शन का जो प्रिंसिपल है वो जो सीट है, जिससे जितनी भी मानसिक बीमारियां हैं उनकी जो साइकोपैथोलॉजी और जो ब्रेन में जो स्ट्रक्चर्स हैं वो पुअरली आइडेंटिफाइड हैं, बट एडिक्शन का पूरा जो सर्क्यूटरी है वो ब्रेन में आइडेंटिफाइड है कि न्यूक्लियस एक्यूम्बेंस, जो डोपामिन सर्क्यूटरी है, जो हिप्पोकैम्पस अमेगडेला है और प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है, इनका जो मिलाजुला रूप है वो ही सारा का सारा इसके लिए जिम्मेदार है।
आप बिल्कुल आपने सही कहा। और जैसा बात हो रही थी कि एक भी क्या कोई इसमें एक भी फ़ायदा है क्या कि वो इंसान क्यों करता है? तो उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा सिंगल साहब कि कोई भी चीज़ बिना फ़ायदे के इंसान नहीं करता है। बहुत सारे रीजंस हैं जो इस चीज़ की तरफ व्यक्ति को लेके जाते हैं। पीयर प्रेशर, मेरे दोस्तों के अंदर मुझे शामिल होना है, वो सब नशा करते हैं तो मैं उनके अंदर कैसे उठ बैठूंगा। फिर सोशल एक्सेप्टेंस, तीसरा इमीडिएट प्लेजर, मेरे को लेते हैं और वो कहीं ना कहीं मेरी मानसिक परिस्थिति को बदल देते हैं। मैं अगर किसी तनाव में हूँ, उस तनाव को कुछ क्षणों के लिए भुला देते हैं। चौथी चीज़ जैसे टोबैको है, टोबैको इमीडिएट मेमोरी पे काम करती है, उसकी वजह से एकदम से मेमोरी थोड़ी सी एनहांस होती है। जो सिगरेट स्मोकर्स हैं उनकी इमीडिएट मेमोरी बढ़ती है। तो इस तरह के कुछ छोटे-छोटे क्षणिक सुख हैं जो व्यक्ति को शुरुआत में उसकी तरफ लेके जाते हैं, पर दूरकाल जो दूरगामी प्रभाव हैं वो उसके बहुत ही नकारात्मक हैं और इसके विपरीत हैं। जैसा अभी आपने बताया कि right from tip to toe, चाहे वो हमारे स्किन हो, चाहे वो लिवर हो, चाहे वो गुर्दे हों, सभी अंग, कोई भी अछूता नहीं है नशे से, सभी पे उसके दुष्प्रभाव हैं, दीर्घकालिक दुष्प्रभाव हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम हैंडल करें अगर पीयर प्रेशर को, how to से नो। तो मैं बताना पूछना चाहूँगा तामिर साहब, how to से नो के बारे में आप क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, ये एक इम्पोर्टेंट सोशल स्किल है। हम सबको अपने बच्चों को ये बताना ज़रूरी है कि जब आप अपने ग्रुप के अंदर हैं और आपको कोई नशीला पदार्थ ऑफर कर रहा है तो आप असर्टिवली उसको नो कहें, क्लियर शब्दों में नो कहें, है ना। वो फिर भी ऑफर करता है तो भी आप नो कहें, और उसके बावजूद अगर वो आप पे प्रेशर डालता है तो आप चुपचाप वहाँ से चले जाएं, है ना। ये एक स्किल है, इसका अपने बच्चे को अभ्यास करवाना चाहिए। ये देखने में और सुनने में सिंपल है, परंतु उस समय का जो माहौल होता है, जो प्रेशर होता है, वो इतना अधिक होता है, उसका अगर अपन अभ्यास करवाता है तो saying no is a very powerful technique by which we can prevent the start of the addiction.
बहुत ही सुंदर आपका मैसेज है। इसके साथ ही हमें रुकना पड़ेगा, इस समय की हमारी बाध्यता है। तो लास्ट में हम जाते हुए सिर्फ ये कहना चाहेंगे सभी एक्सपर्ट्स की तरफ से कि you are your own devil. अगर आपने अपने आप को नहीं रोका तो उसकी जिम्मेदारी आपकी है, परिवार की जिम्मेदारी है, समाज की जिम्मेदारी है, सरकार की जिम्मेदारी है, सभी की जिम्मेदारी है, पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपकी है। अगर स्वयं में आप में दृढ़ निश्चय है, अगर आप अपने आप को मोटिवेटेड रख सकते हैं, और जैसा भी अब चर्चा में निकल के आया है पॉजिटिव एडिक्शन, उन चीज़ों में जो सकारात्मक हैं उनमें अगर हम मज़ा ढूंढ लेंगे तो नशे की ओर हमारी प्रवृत्ति कम हो जाएगी। इन्हीं शब्दों के साथ में मैं विराम देना चाहूँगा और आप अगर कोई टेक होम मैसेज देना चाहें।
एक जो कैरी होम मैसेज है वो ये है कि वर्ल्ड में जो भी स्टडीज हुई हैं उनका कंक्लूजन ये है कि टोबैको के एडिक्टेड लोग हैं उनमें से सिर्फ पाँच परसेंट लोगों को कॉम्प्रिहेंसिव ट्रीटमेंट अवेलेबल करवाया जाता है, है ना। आजकल इतनी पावरफुल और सेफ मेडिसिन्स अवेलेबल हैं जिनके द्वारा नशे को छोड़ने की संभावना दुगनी या तिगनी और चौगनी की जा सकती है। तो उसमें काउंसलिंग का और कुछ मेडिसिन्स का और निकोटीन रिप्लेसमेंट थेरेपी का काफ़ी पावरफुल रोल है। तो मेरे जो भी कोलीग्स हैं उनसे मैं ये आग्रह करूंगा कि आप जो भी पेशेंट आता है आपके पास में उसको निकोटीन रिप्लेसमेंट थेरेपी या अदर जो फार्मेकोथेरेपी वो ज़रूर ऑफ़र करें, क्योंकि जो जो हर सेकंड 40 लोग तंबाकू से मर रहे हैं, अगर अपन सब लोग ये डिसाइड कर लें, उनको प्रॉपरली काउंसलिंग करना शुरू कर दें, दो मिनट देना देना शुरू कर दें और उनको जो फार्मेकोथेरेपी ऑफर करना शुरू कर दें, तो अपन काफ़ी प्रिवेंटेबल।
तो आप सबका पैनलिस्ट का बहुत बहुत धन्यवाद, इंडिया न्यूज़ का बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना सेंसिटिव टॉपिक आपने उठाया।